Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. तो आज हम अगले क्वेश्चन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सॉरी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है प्रकाशिक समावयवता से आप क्या समझते हैं। ठीक है, प्रकाशिक समावयवता यानी कि ऑप्टिकल आइसोमरिज्म से आप क्या समझते हैं। कह रहा है लैक्टिक अम्ल तथा टार्ट्रिक अम्ल द्वारा प्रदर्शित की जाने वाली समावयवता पर प्रकाश डालिए, यानी कि लैक्टिक अम्ल और जो हमारा लैक्टिक अम्ल और टार्ट्रिक अम्ल होता है, ये कौन सी समावयवता को प्रदर्शित करते हैं उस पर भी आपको क्या करना है, प्र, प्रकाश डालना है, यानी कि उसके बारे में आपको बताना है। तो सबसे पहले आपको क्या बताना है, ऑप्टिकल आइसोमरिज्म। क्या बताना है, ऑप्टिकल आइसोमरिज्म। ठीक है, what do you mean by optical isomerism. तो चलिए हम बात करते हैं ऑप्टिकल आइसोमरिज्म की। ठीक है, तो कह रहा है प्रकाशिक समावयवता के कारण, तो आ, कुछ कारण हैं जो प्रकाशिक समावयवता को शो करते हैं। ठीक है, तो कह रहा है लावेल और वानठाप, लावेल और वानठाप नामक वैज्ञानिक थे जिन्होंने क्या कहा था, इनने कहा था कि कार्बन की चारों संयोजकताएं, कार्बन पे जो चार संयोजकताएं होती हैं, ठीक है, यानी कि कार्बन पे जो चार वैलेंसी होती हैं वो सभी कैसी होंगी, चारों संयोजकताएं एक समचतुष्फलक यानी कि टेट्राहेड्रल प्लेनर में होंगी। ठीक है, कैसी होंगी, एक समचतुष्फलक में के चारों किनारों की ओर दिष्ट रहती हैं। ठीक है, ये यहाँ पर जैसे लिखा ए बी सी और डी, चारों किनारों पर क्या होंगी, ये आपकी दिष्ट रहेंगी। ठीक है, जिसके केंद्र में कार्बन परमाणु है, बीच में क्या है आपका कार्बन परमाणु। इस प्रकार यदि कार्बन परमाणु को चतुष्फलक यानी कि टेट्राहेड्रल की भांति प्रदर्शित अगर किया जाए तो क्या होगा, तो चार विभिन्न समूह जैसे ए बी डी और ई, यहाँ पर क्या है ए बी ई और डी को चारों किनारों पर जोड़ें तो केंद्रीय कार्बन परमाणु जो हमारा होगा, केंद्रीय सेंट्रल कार्बन एटम परमाणु के चारों ओर विभिन्न समूहों के आधार पर, विभिन्न समूहों के आधार पर दो व्यवस्थाएं इसमें जो है संभव है। ठीक है, दो व्यवस्थाएं इसमें संभव है, दो व्यवस्थाएं इसमें क्या है आपकी बन सकती हैं। ठीक है, कह रहा है जिनका आपस में संबंध बिंब प्रतिबिंब, जिनका आपस में संबंध कैसा होगा, बिंब प्रतिबिंब होगा। ठीक है, रूप का होता है यानी कि मिरर इमेज, क्या होता है मिरर इमेज, बिंब प्रतिबिंब जिसे कहते हैं मिरर इमेज। कह रहा प्रतिबिंब यानी कि इमेज एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित नहीं किए जा सकते, एक दूसरे के ऊपर हम इनको अध्यारोपित नहीं कर सकते, जिस प्रकार की दायां हाथ बाएं हाथ के ऊपर, इसलिए इन रूपों को हस्ता क्या कहते हैं, हस्तता यानी कि हैंडेडनेस के कारण किरेल अणु भी कहते हैं। ग्रीक भाषा के जो कीर का मतलब होता है उसको मतलब उसका मीन्स क्या होता है, हाथ। तो इसका ऊपर ये जो कह रहा है इसके कहने का तात्पर्य क्या है, ये कह रहा है कि मतलब अगर हम कोई ऐसा कार्बन परमाणु ले लें यानी कि कोई ऐसा मॉलिक्यूल ले लें कार्बन का जिसकी जो चारों वैलेंसी हैं वो कैसी हैं, वो सभी कैसी होंगी, हमारी डिफरेंट होनी चाहिए होंगी, ठीक है। और बीच में क्या होगा आपका कार्बन एटम जो कि कैसा होगा, क्रेल होगा। कैसा एटम होगा आपका, क्रेल कार्बन एटम होगा, ठीक है। और इसकी क्या करें, एक मिरर इमेज अगर बनाई जाए तो कैसी होगी वो, इसके तो जो मिरर इमेज आपको प्राप्त होगी, ठीक है, सेकंड वाली, तो इसको अगर हम फर्स्ट वाली को इसके मिरर इमेज के ऊपर अगर हम रखेंगे तो क्या होगी, वो अध्यारोपित नहीं होगी, ठीक है, सुपर इम्पोज नहीं होगी। जैसे कि ये आपको दिखाई दे रहा है ऑब्जेक्ट और ये क्या आपकी मिरर, ये हमारी वस्तु है यानी कि ये हमारा क्या है, पहला वाला मॉलिक्यूल है, ठीक है। और इसको हमने कहाँ रख दिया, ये मिरर के सामने रख दिया। जब मिरर के सामने रखोगे तो इसकी क्या बन जाएगी, ये मिरर इमेज बन जाएगी। तो देखो यहाँ पर डी है, डी सेम रहेगा, तो पास वाली वस्तु कहाँ रहती है, शीशे के मतलब नज़दीक में रहेगी, ठीक है। ऐसे हाथ लगाओगे लगाओगे तो सेम ही आपको हैंड दिखाई देगा। ए कहाँ है, जहाँ पर ए है वहीं रहेगा, और ये दूर वाली चीज़ कहाँ पहुँच जाती है, दूर पहुँच जाती है, ठीक है। तो ये दोनों कैसी हैं, मिरर इमेज। क्या है, मिरर इमेज, दोनों मिरर इमेज है। तो ये दोनों कैसी होंगी, एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होंगी, यानी हम कह सकते हैं ये कैसी होंगी, नॉन सुपर इम्पोज। कैसी होंगी, non super imposable, non super imposable. और इनमें इनकी कंडीशंस क्या होती हैं, नॉन सुपर इम्पोसिबल होना चाहिए, एटम हमारा कैसा होना चाहिए, कायरल होना चाहिए, कायरल होना चाहिए, नॉन सुपर इम्पोसिबल होना चाहिए, ठीक है। तो ये इनकी होती हैं कंडीशंस, दो आइसोमेरिज्म को शो करते हैं। तो ये तो हो गया यहाँ तक। नेक्स्ट कह रहा रूप का होता है, कह रहा प्रतिबिंब एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित नहीं किए जा सकते हैं, जिस प्रकार जैसे कि हम बायां हाथ दायां हाथ बाएं हाथ के ऊपर, इसलिए इन रूपों को हस्तता यानी कि हैंडेडनेस के कारण क्रेल अणु भी कहते हैं। ग्रीक भाषा में कीर का मतलब होता है हाथ, ठीक है। जैसे हम अपने हाथ को एक हाथ को दूसरे हाथ के ऊपर रख सकते हैं, इस तरह से उनको हम नहीं रख सकते हैं, ठीक है, एक दूसरे के ऊपर। तो यानी कि यही है कि सुपर इम्पोज एक दूसरे के ये नहीं होते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें सिमेट्रिक, ठीक है, ये क्या है हमारा सिमेट्रिक, ये दूसरा एटम हमारा हैंड का है, ठीक है, वो कैसा है आपका असिमेट्रिक है, कैसा है, असिमेट्रिक। ये तो सिमेट्रिक मतलब इसका ये जो हमारा राउंड है, ठीक है, ये अगर आपका इस तरह से होता तब भी इसमें क्या पाई जाती, सिमेट्री पाई जाती है। इसको अगर हम बीच से काट दिया जाए तो क्या होगा, दोनों इसके जो दो पार्ट होंगे वो कैसे होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है, दोनों भाग कैसे होंगे, इक्वल होंगे। इसको अगर हम हाथ को बीच से काटें तो ये क्या होगा, इधर वाला पार्ट और इधर वाला पार्ट, इन दोनों में कुछ ना कुछ अंतर जरूर होगा, ठीक है, दोनों एक दूसरे से कैसे होंगे, डिफर होंगे। तो इसमें क्या होगा, अनसिमेट्रिक होगा, ठीक है, इसको कहते हैं असममित। क्या कहते हैं, तो ये कैसा हो जाएगा आपका असममित, ये कैसा होगा सममित, ठीक है, सॉरी, तो ये आपका कैसा हो गया असममित और एक सममित। तो कह रहा है सममित यानी कि सिमेट्रिक तथा असममित, ये आपका असममित हो जाएगा। जब हम एक रूप को दूसरे रूप के समूह यानी कि बी तथा ई के ऊपर पड़ने के लिए घुमाते हैं, जब हम इसको इस तरह से राउंड करते हैं कि जो हमारा बी है वो कहाँ पहुंच जाए, ई के ऊपर पहुंच जाए, ठीक है। जब हम इस तरह से घुमाते हैं तो क्या होता है, तो हम देखते हैं कि समूह ई विपरीत दिशा यानी कि अपोजिट डायरेक्शन पर पहुंच जाता है। तो ऐसे घुमाने पर ई कहाँ पहुंच जाएगा, विपरीत डायरेक्शन में जो है पहुंच जाएगा, ठीक है, विपरीत डायरेक्शन में पहुंच जाता है तथा एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप यानी कि इनेंशियोमॉर्फ कहलाते हैं। तब वो क्या कहलाएंगे, एक दूसरे के इनेंशियोमॉर्फ यानी कि प्रतिबिंब रूप कहलाएंगे। हम निश्चित रूप से ये नहीं कह सकते कि कौन सा आपका डी रूप होगा और कौन सा आपका एल रूप होगा, ठीक है, इसमें कोई श्योरिटी नहीं है, आप बता नहीं सकते ये आपकी डी एल फॉर्म होगी या ये आपकी डी फॉर्म होगी, ठीक है, ऐसा हम नहीं कह सकते। लेकिन ये स्पष्ट है कि ए समूह को छोड़कर, यानी कि जो ए समूह है जिसको हम स्टेज कांस्टेंट मानते हैं, ठीक है, उसके उसके अराउंड हम जो बकाया तीन ग्रुप हैं या तीन एटम उनको हम रोटेट कराते हैं। ए को छोड़कर अणुओं के निम्न भाग में क्या होता है, समूहों की व्यवस्था भिन्न होती है। इसको छोड़कर ये जो निम्न भाग हैं आपके, इनकी व्यवस्था कैसी होगी, भिन्न होगी, ठीक है। कह रहा है यदि एक स्थिति में इन्हें दक्षिणावर्त यानी कि क्लॉकवाइज घुमा दिया जाए, क्या कर दिया जाए, क्लॉकवाइज घुमा दिया जाए, तो दूसरे में वामावर्त ये एंटी क्लॉकवाइज हो जाते हैं। अगर आप मतलब क्लॉकवाइज इसको घुमा दोगे तो दूसरे पोजीशन में क्या हो जाएंगे, ये एंटी क्लॉकवाइज हो जाएंगे, ठीक है, वामावर्त हो जाएंगे। इस प्रकार डी एवं एल समावयवियों के विपरीत घूर्णी शक्तियों की संतोषप्रद व्यवस्था हो जाती है। इस प्रकार हमको क्या मिलेगा, जो भी व्यवस्थाएं मिलेंगी वो कैसी होंगी, डी और एल, ठीक है, कौन सी फॉर्म होंगी आपकी, डी और एल फॉर्म होंगी। तो हम देखते हैं इसमें ये हमारे पास कोई मॉलिक्यूल है, ठीक है, जिसपे चार एटम लगे हुए हैं, ए, ई, डी और बी। इसको हमने क्या कर दिया, एक मिरर लगा दिया यहाँ पर, ठीक है। मिरर के इसके सामने अगर हमने रख दिया तो हमें क्या होगा, एक दूसरी इसकी सेम, ठीक है, सेम लेकिन विपरीत डायरेक्शन वाली हमें एक इमेज प्राप्त होगी। तो यहाँ पर देखो मिरर लगा तो ये वाला कहाँ रहेगा, मिरर के बिल्कुल पास रहेगा, जो कि कैसा हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। डी कैसा रहेगा, यहाँ पर रहेगा जहाँ पर है, और ई दूर पहुँच जाएगा, तो ई का इधर को मुँह है तो यहाँ पर कैसा हो जाएगा आपका, बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, ए जैसा है वैसा ही रहेगा, ठीक है। तो ये हमें देखो ये बिल्कुल पीछे, ये वाला जो ये बी आपको दिखाई दे रहा है ये बिल्कुल इसके पीछे है और ये दो आपके सामने है, मतलब इस तरह से है, ठीक है। अब देखो इसको हमने क्या करा है, ए को हमने मान लिया कांस्टेंट, ठीक है, इसको हमने क्या मान लिया कांस्टेंट, मतलब इसको नहीं घुमाना है, अब हमें किसको घुमाना है, ई वाले को घुमाना है, डी को घुमाना है और बी को घुमाना है। अगर हम इसको मतलब इधर को घुमा दें, ये क्या है आपका एंटी क्लॉकवाइज। कैसे घुमा दें, अगर हम इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा दें, मतलब यहाँ से इसको इधर से एंटी क्लॉकवाइज घुमा दें तो क्या होगा, हम इस तरह से घुमाएं कि जो बी है वो कहाँ पहुँच जाए ई पे, या ई कहाँ पहुँच जाए बी पे, इस तरह घुमाने का हम प्रयास करते हैं, ठीक है। तो हम अगर इसको यहाँ से इस तरह से घुमाएंगे तो यहाँ तक चलने पर क्या आ जाएगा, यहाँ से जब आप यहाँ तक चलोगे तो क्या आ जाएगा, बी कहाँ पहुँच जाएगा ई की जगह पर, और ई कहाँ पहुँच जाएगा बी की जगह पर, और डी कहाँ पहुँच जाएगा ऊपर पहुँच जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसको हमने घुमा दिया तो बी कहाँ आ गया आपका, बी आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। सेकेंड बार में हाँ यहाँ पर हमने क्या करा, इसको क्लॉकवाइज घुमा दिया। पहले हमने क्या करा, एंटी क्लॉकवाइज घुमाया था, ठीक है। तो दूसरे में हमने क्या करा, क्लॉकवाइज घुमा दिया। तो दूसरे में क्या करा, क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो क्या पहुंच जाएगा, ये यहाँ पर पहुंच जाएगा आपका, और ई कहाँ पर पहुंच जाएगा, ई पहुंच जाएगा बी की जगह, ठीक है, जो कि आपका पहले था, ठीक है। यानी कि इस तरह से घुमाएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, वही आकृति मिल जाएगी जो कि इसकी पहले थी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे आपके, कह रहा two space molecule, two space models of an diasymmetric carbon atom. तो आपको कार्बन एटम के दो जो है डाई असिमेट्रिक जो है मॉलिक्यूल्स यहाँ पर प्राप्त हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है डी तथा एल समावयवी यानी कि आइसोमर्स के सम चतुष्फलकीय प्रतिबिंब सममित, चतुष्फलकीय प्रतिबिंब सममित यानी कि सिमेट्रिकल होते हैं, ठीक है। कैसे होंगे दोनों, सिमेट्रिक होंगे, क्योंकि इनमें सममित तल यानी कि सिमेट्रिक प्लेन नहीं होता है, सिमेट्रिक प्लेन इनमें जो है नहीं होता। बीच में से काटोगे तो बराबर बराबर मॉलिक्यूल आपको प्राप्त नहीं होगा, नहीं होता है। जिस प्रकार गेंद सममित होती है, यानी कि गेंद को आप गेंद को बीच में से काट दोगे तो बराबर बराबर भागों में वो बट जाएगी, उसको कहते हैं सममिति। अर्थात गेंद को किसी भी तल में दो समान भागों में विभक्त कर सकते हैं, ठीक है, चाहे इधर से काट दो चाहे किसी भी तरह से उसको काट दो, लेकिन बराबर बराबर दो भागों में वो बट जाएगी। और हाथ कैसा होता है हमारा, असिमेट्रिक होता है। कैसा होता है, असिमेट्रिक होता है, ठीक है, क्योंकि इसे किसी भी तल में दो भागों में समान रूप से विभक्त हम नहीं कर सकते। अपने हाथ को अगर हम विभक्त करेंगे, दो भागों में बांटना चाहेंगे तो हम बराबर बराबर दो भागों में उसको नहीं बांट पाएंगे, ठीक है। कह रहा है यदि ध्रुवण घूर्णक यानी कि रोटेटरी यौगिक को समतल सूत्र द्वारा व्यक्त करना उचित नहीं है, फिर भी समतलता की दृष्टि के कारण इनको त्रिविम रेखा चित्र की अपेक्षा समतल सूत्र से भी निम्न प्रकार प्रदर्शित कर, कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि कोई भी जो ध्रुवण घूर्णक है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, मतलब किसी भी प्रकार का रोटेटरी है, तो उसको हम क्या कर सक, कर सकते हैं, यौगिकों को समतल सूत्र द्वारा उनको प्रयोग मतलब प्रदर्शित करना उचित नहीं है, लेकिन सरलता की दृष्टि से अगर देखा जाए तो हम त्रिविम के रेखा चित्र को निम्न प्रकार सूत्र से हम इसको व्यवस्थित कर सकते हैं, ठीक है, या प्रदर्शित कर सकते हैं। अगर हम देखें जैसे हमारे पास ये कोई मॉलिक्यूल है, ठीक है, जिसका सेंटर क्या है, कार्बन, कार्बन वो कि कैसा है, कायरल, कायरल कार्बन है आपका, यानी कि इसकी जो चारों संयोजकताएं हैं वो कैसी है, डिफरेंट, चारों कैसी है, डिफरेंट, इसी कारण ये कैसा हो जाएगा, कायरल हो जाएगा। यहाँ पर क्या लगा दिया हमने, एक मिरेज लगा, मिरर इमेज, मिरर लगा दिया, तो इसकी जो इमेज बनेगी मिरर के अंदर वो क्या होगी, वो जस्ट इसकी अपोजिट हो जाएगी। बी यहाँ पर है तो बी बिल्कुल पास में रहेगा, ई यहाँ पर है दूर तो ये दूर रहेगा, ये, ये दोनों सेम रहेंगे, ठीक है। तो ये क्या आ गई आपकी मिरर इमेज, क्या आ जाएगी, मिरर इमेज, ये आ गई आपकी मिरर इमेज, ठीक है। अब देखो इसको उठा के अगर इसके ऊपर रखना चाहो तो क्या रख पाओगे, नहीं रख पाएंगे। इसको उठा के सेम इसके ऊपर अगर हम रखना चाहें तो नहीं रख पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर ई है और यहाँ पर बी है, तो ये बी कहाँ पहुँच जाएगा, ई पे, और ई कहाँ पहुँच जाएगा, बी पे पहुँच जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के संबंध को हम क्या कहते हैं, इस तरह के संबंध को कहते हैं इनेंशियोमर। क्या कहते हैं, इनेंशियोमर, ठीक है। इस तरह को हम क्या कहते हैं, इनेंशियोमर कहते हैं। नेक्स्ट कह रहा है लैक्टिक अम्ल की समावयवता, ठीक है, जो दूसरे में हमने दूसरे में पूछा था लैक्टिक अम्ल की समावयवता और एक दूसरा और था, पहले हम पढ़ते हैं लैक्टिक अम्ल की समावयवता, एक टार्ट्रिक अम्ल था, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लैक्टिक अम्ल की समावयवता, उसके बाद हम चलेंगे टार्ट्रिक अम्ल की ओर। तो लैक्टिक अम्ल की समावयवता कह रहा है आइसोमेरिज्म ऑफ लैक्टिक एसिड। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि लैक्टिक एसिड, कह रहा है lactic acid C H three C H O H और सी डबल एच में एक असममित कार्बन परमाणु होता है। ये कैसा होता है, असममित कार्बन परमाणु होता है, ठीक है। इसमें यानी कि असिमेट्रिक कार्बन उपस्थित होता है, असिमेट्रिक कार्बन चारों, एक कार्बन जिसपे कि चारों संयोजकताएं उसकी कैसी होंगी, विभिन्न होंगी, यानी कि डिफरेंट होंगी। यह चार विभिन्न समूह जैसे C H three hydrogen O H C double O H से जुड़ा हुआ है, अतः इस अणु की दो व्यवस्थाएं संभव हैं। तो इस अणु की भी दो दो व्यवस्थाएं आपकी पॉसिबल हैं, ठीक है, एक डी और एक एल फॉर्म। अभी देखते हैं किस तरह से बनती है। कह रहा है इनमें दोनों रूप एक दूसरे से वस्तु प्रतिबिंब का रूप में संबंधित है, एक दूसरे से कैसे, एक दूसरे के दोनों कैसे होंगे, मिरर इमेज, ठीक है। कह रहा तथा एक दूसरे पर अध्यारोपित यानी कि सुपर इम्पोज नहीं किए जा सकते। मिरर इमेज तो है लेकिन उनको एक दूसरे पर सुपर इम्पोज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, अध्यारोपित नहीं कर सकते हैं। यह मान लेने पर, यह मान लेने पर कि घूर्णन बल फोर्स ऑफ रोटेशन हाइड्रोजन से OH की ओर कार्यरत है। हाइड्रोजन से कहाँ कार्यरत है, हाइड्रोजन से OH की ओर आपका जो है वो कार्यरत है, ठीक है। क्या मान लिया हमने, ये मान लिया कि जो फोर्स ऑफ रोटेशन होता है वो कहाँ होता है, हाइड्रोजन से OH की ओर। कहाँ होता है आपका, हाइड्रोजन से OH की ओर होता है, ठीक है। ये ये आ गया।
दोनों रूप एक दूसरे के वस्तु प्रतिबिंब है, लेकिन एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं किए जा सकते। यह मान लेने पर कि जो हमारा घूर्णन बल है, फोर्स ऑफ रोटेशन है, वो हाइड्रोजन से कहाँ होता है, OH की ओर कार्यरत होता है, ठीक है। पहला रूप आपका प्लस और दूसरा रूप आपका कैसा होगा, माइनस, ठीक है। प्लस वाले को हम क्या कहते हैं, डी, और माइनस वाले को हम कहते हैं एल, ठीक है। तो ये दो फॉर्म आपको मिल जाएंगी, डी फॉर्म और आपको क्या मिल जाएगी, एक एल फॉर्म, ठीक है। डी फॉर्म को हम प्लस कहते हैं और एल फॉर्म को क्या कहते हैं, माइनस, ठीक है, या ऋण चिन्ह से उसको प्रदर्शित करते हैं। लेकिन कह रहा है वास्तव में लैक्टिक अम्ल के तीन रूप ज्ञात हैं। जो लैक्टिक अम्ल है उसके अब तक कितने रूप ज्ञात किए जा चुके हैं, तीन रूप, ठीक है। तीन रूपों का अध्ययन किया जा चुका है जो हम देखेंगे। तो सबसे पहले आपको कौन सा मिलेगा, नंबर एक, कह रहा है दक्षिण ध्रुवण यानी कि डेक्स्ट्रो रोटेटरी, कह रहा है डी या प्लस। दक्षिण ध्रुवण को क्या कहते हैं, डी या पॉजिटिव चिन्ह से इसको हम प्रदर्शित करते हैं, जो कि ध्रुवित प्रकाश यानी कि प्ले प्ले पोलराइज लाइट के तल को दाईं ओर घुमा देगा, ठीक है। दाईं ओर क्या कर देता, घुमा देता। जो प्लेन पोलराइज लाइट होती है उसको ये क्या करता है, थोड़ा सा दाईं ओर घुमा देता है, ठीक है, इस तरह से क्लॉकवाइज, ये क्लॉकवाइज इसको थोड़ा सा घुमा देगा, ठीक है। कौन सा आपका ये लैक्टिक एसिड, कौन सा लैक्टिक एसिड, दक्षिण ध्रुव वाला यानी कि डी, ठीक है। तो ये क्या करता है, थोड़ा सा क्लॉकवाइज आपको जो है घुमा देता है, ठीक है, प्लेन पोलराइज लाइट को। ये देख लो आपका दे रखा है, ये कार्बन है आपका, जिससे जो चारों वैलेंसी लगी हुई डिफरेंट डिफरेंट एटम या ग्रुप लगे हुए हैं। यहाँ पर सी डब्ल्यू एच आपका हो जाएगा, यहाँ पर क्या है हाइड्रोजन, यहाँ पर सी एच थ्री दे रखा है, यहाँ पर क्या दे रखा है ओ एच दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर क्या लगा दिया, एक मिरर लगा दिया, ठीक। तो जो फोर्स ऑफ रोटेशन था वो कहाँ था, वो था हमारा हाइड्रोजन से और ओ एच की ओर, हाइड्रोजन से ओ एच की ओर। तो अगर हम हाइड्रोजन से ओ एच की ओर चलें तो कुछ इस तरह से चलेंगे, तो ये हम कह सकते हैं कि कैसा है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, यानी कि ये कैसा हो जाएगा आपका डी फॉर्म हो जाएगा, यानी कि डी लैक्टिक एसिड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसकी, तो इस पर ये क्या है कार्बन, यानी कि ये इसकी मिरर इमेज है, तो ये क्या हो जाएगा सी एच थ्री, ये ओ एच हो जाएगा, ये हाइड्रोजन आपका हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका सी डबल ओ एच। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर आप हाइड्रोजन से ओ एच की ओर जाओगे तो कैसा हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि उल्टा घूम रहा है। तो ये कैसी फॉर्म हो जाएगी आपकी एल फॉर्म या ऋण फॉर्म, क्या हो जाएगी एल फॉर्म या ऋण फॉर्म, किसकी, लैक्टिक एसिड की, ठीक है। लेकिन ये एक दूसरे पे क्या है सुपर इम्पोज नहीं हो रही है, ठीक है, अध्यारोपित नहीं हो पा रही है। तो ये दोनों क्या कहलाएंगे आपके इनेंशियोमर कहलाएंगे, ठीक है। जैसे सॉरी, हाँ, जैसे कि आपको ये दिखाई दे रहा है, ठीक है, ऊपर वाला ही आप यहाँ पर बना दिया है, ठीक है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लीवो रोटेटरी। ये आपका दे रखा है lactic acid C H three C H O H और C double O H, C H three C H O H और सी डबल ओ एच, यही आपका दे रखा है C H three C H O H और सी डबल ओ एच। तो यहाँ पर अगर हम बात करें फोर्स ऑफ रोटेशन की तो कहाँ होता है, हाइड्रोजन से ओ एच की ओर, तो ये आपका कैसा हो जाएगा, ये क्लॉकवाइज घूम रहा है तो ये कैसा हो जाएगा, डेक्स्ट्रो रोटेटरी यानी कि डी फॉर्म हो जाएगा, यानी कि डी लैक्टिक एसिड हम इसको कह सकते हैं। ये कैसा हो जाएगा आपका, हाइड्रोजन से ओ एच की ओर जब आप जाओगे तो कैसा हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज, तो इसको हम कह सकते हैं एल, या आप कह सकते हो कि ऋण यानी कि निगेटिव क्या हो जाएगा ये लैक्टिक एसिड, ठीक है। तो इसकी दो फॉर्म बन जाएंगी, ठीक है, बोथ are कैसी एक दूसरे के ऊपर कैसी नॉन सुपर इम्पोज, कैसी हो जाएंगी, non super imposable, non super imposable, ठीक है, एक दूसरे पर अध्यारोपित ये नहीं हो पाएंगे। सेकंड कह रहा है वाम ध्रुवण घूर्णक, अब ये कैसा होगा, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, लीवो रोटेटरी, ये एल या ऋण, जो ध्रुवित प्रकाश यानी कि पोलराइज लाइट के तल को क्या करे, बाईं ओर घुमा दे, क्या करे, पोलराइज लाइट के तल को क्या करे, बाईं ओर घुमा दे। अब किधर घुमा देगा, थोड़ा सा इधर घुमा देगा, किसको, पोलराइज लाइट को, ठीक है, पोलराइज लाइट जो हमें कहाँ मिली थी, निकल के निकोल के प्रिज्म्स द्वारा एक ऑर्डिनरी लाइट गुजारने पर प्राप्त हुई थी। अब ये कहाँ घुमा देगा, कह रहा है वाम ध्रुवण घूर्णक, ये क्या करेगा, जो ध्रुवित प्रकाश को कहाँ घुमा देगा, तल के बाईं ओर थोड़ा सा घुमा देगा, ठीक है। थर्ड कह रहा है उपर्युक्त दोनों रूपों का सम मात्राओं में मिश्रण ध्रुवित ध्रुवण आघूर्णक होता है, ठीक है। दोनों की अगर मात्राओं को बराबर बराबर मिला दिया जाए तो कैसा होगा, ध्रुवण आघूर्णक, यानी कि ये उसको रोटेट नहीं कर पाएगा, ठीक है, रोटेट जो है नहीं कर पाएगा, प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट नहीं कर पाएगा। इसे डी एल या प्लस माइनस या रेसिमिक मिश्रण कहते हैं, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, रेसिमिक मिश्रण, जो हमें एल फॉर्म मिलती है और डी फॉर्म मिलती है, ठीक है। इनका अगर हम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जोड़ दें, क्या कर दें, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का एक मिश्रण बना दें, तो उसी को हम कहते हैं रेसिमिक मिश्रण। क्या कहते हैं, रेसिमिक मिक्सचर। और इसी प्रक्रिया को हम कहते हैं रेशमीकरण, ठीक है। कह रहा वास्तव में लैक्टिक अम्ल के रूप तो दो ही हैं, ठीक है, दो रूप हैं। कह रहा तीसरा तो दोनों का समान मात्रा में मिश्रण है, इसमें एक रूप दूसरे के गुणक प्रभाव को नष्ट कर देता है। फिर जो हमारे लैक्टिक अम्ल के रूप होते हैं वो कितने होते हैं, दो, एल और डी फॉर्म। लेकिन जो तीसरा रूप होता है वो कौन सा होता है, दोनों का मिश्रण। जैसे एल और डी फॉर्म का क्या होता है, ये दोनों का मिश्रण होता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, इसमें क्या होता है, इसमें एक रूप दूसरे के घूर्णक प्रभाव को क्या कर देता है, नष्ट कर देता है। इनमें से चाहे एल वाला इस वाले के घूर्णक प्रभाव को नष्ट कर दे, चाहे डी वाला एल वाले के घूर्णक प्रभाव को क्या कर दे, नष्ट कर दे, ठीक है। इसीलिए जो हमारा रेसमिक मिक्सचर होता है, या हम कह सकते हैं कि जो डी और एल फॉर्म होती है इसको मीजो कंपाउंड भी कहते हैं, तो वो क्या करेगा, वो आपकी ध्रुवण घूर्णकता को प्रदर्शित नहीं करता है, ठीक है। नेक्स्ट, ये आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है, ये, ये, ये आपको नहीं पढ़ना है, यहाँ से यहाँ तक ये नहीं पढ़ना है। अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं जी। कह रहा है यदि लैक्टिक अम्ल को प्रोपियोनिक अम्ल में अपचयित कर दिया जाए तो इसके अणु की असममिति यानी कि असिमेट्रिक नष्ट हो जाएगी, ठीक है। अपचयन का, अपचयन का मतलब क्या होता है, ऑक्सीडेशन का मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना, और अपचयन का मतलब क्या होता है वहाँ पर ऑक्सीजन का निकलना। ऑक्सीकरण में क्या होता है, ऑक्सीजन जुड़ जाता है और अपचयन में आपका ऑक्सीजन जो है निकल जाता है, ठीक है। तो यहाँ से ऑक्सीजन निकल जाए, किसी पदार्थ से निकल जाए तो उसका क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण हो जाएगा, ठीक है। तो इसका हम क्या करते हैं, अपचयन कर दें, ठीक है, अपचयन यानी कि रिडक्शन कर दें। तो कह रहा है इसके परिणाम स्वरूप इसकी ध्रुवण जो घूर्णकता होगी यानी कि ऑप्टिकल एक्टिविटी होगी वो कैसे हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। अब मान लो ये हमारे पास आपका कंपाउंड है C H three C H O H, ये क्या हो जाएगा आपका लैक्टिक एसिड। ये कैसा है, ध्रुवण घूर्णकता को शो करता है, यानी कि ये कैसा है हमारा, ये हमारा कैसा हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा, ठीक है, ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड हो जाएगा। अब इसका हम क्या कर दें, अपचयन कर दें, ठीक है, इसका अपचयन आप कर दो हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ में, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से आपका जो ऑक्सीजन है वो बाहर निकल जाएगा, ठीक है। अब बाहर निकल जाएगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, केवल हाइड्रोजन आ जाएगा। जब हाइड्रोजन आ जाएगा तो ये जो हमें अपचयित पदार्थ मिलेगा, ठीक है, प्रोपेनोइक एसिड, तो ये कैसा होगा आपका, ये कैसा होगा, इसकी जो ध्रुवण घूर्णकता होगी यानी कि ऑप्टिकल एक्टिविटी होगी, ये कैसे हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। तो हम कह सकते हैं ये कैसा हो जाएगा आपका, ऑप्टिकल इनएक्टिव हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, ऑप्टिकल इनएक्टिव हो जाएगा आपका, ठीक है, ये ऑप्टिकल इनएक्टिव हो जाएगा, ये प्रकाश ध्रुवण ध्रुवणता को नहीं दिखाएगा, ठीक है। ये कैसा हो जाएगा, ध्रुवण अघूर्णक प्रकाश हो जाएगा, ध्रुवक ध्रुवण अघूर्णक हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ये plane of plane of symmetry को शो करेगा। यहाँ से अगर आप ये प्लेन लगाओगे तो इधर वाला पार्ट ये इतना और इधर वाला पार्ट ये इतना, दोनों कैसे हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे, ठीक है, दो और एक दोनों सेम हो जाएंगे और ये प्लेन ऑफ सिमेट्री को शो करेंगे। लेकिन समावयवता के लिए क्या होना चाहिए, प्लेन ऑफ सिमेट्री शो नहीं करना चाहिए, ठीक है।
क्या हो गया, ये कहाँ से आ गया। चलिए नेक्स्ट कह रहा है टार्ट्रिक अम्ल की प्रकाशिक समावयवता। अभी हमने देखा था लैक्टिक एसिड, अब हमने क्या देखना है, टार्ट्रिक एसिड को देखना है, ठीक है। ऑप्टिकल आइसोमरिज्म ऑफ किसका होगा, टार्ट्रिक एसिड का। तो कहना है टार्ट्रिक अम्ल के संरचना सूत्र यानी कि स्ट्रक्चरल फार्मूला पर अगर ध्यान से स्पष्ट दिया जाए, यानी कि ध्यान से उसको देखा जाए, तो कह रहा है इसमें दो समान असममित कार्बन परमाणु यानी कि दो असिमेट्रिक कार्बन परमाणु हैं जिन्हें चिन्हित किया गया है, यानी कि जिन पे स्टार लगा दिया गया है, ठीक है। तथा जहां पहला तारांकित यानी कि स्टार वाले को कह रहे हैं तारांकित परमाणु असममित इसलिए है कि यह चार भिन्न भिन्न समूहों यानी कि हाइड्रोजन आपका रहेगा, एक सी डबल ओ एच रहेगा, दूसरा ओ एच रहेगा, तीसरा क्या रहेगा, ये पूरा आपका ये इतना तीसरा ग्रुप रहेगा से जुड़ा हुआ है। इसी प्रकार जो दूसरा कार्बन है तारांकित परमाणु है वो भी कैसा होगा, असममित है और यह भी चार भिन्न भिन्न समूहों से जुड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो दो कार्बन परमाणु हैं आपके, एक कार्बन परमाणु ये है और दूसरा कार्बन परमाणु आपका कौन सा है, एक कार्बन परमाणु आपका ये है और दूसरा कार्बन परमाणु आपका ये है। तो इस पे देखो एक हाइड्रोजन लगा हुआ है, एक OH लगा हुआ है, एक सी डबल ओ एच लगा हुआ है, एक आपका ये पूरा इतना ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें तो इससे क्या लगा हुआ है, एक आपका OH लगा हुआ है, एक ये लगा हुआ है। देखो इसकी अगर मैं बात करूं तो ऊपर वाला ये जो आपका ग्रुप दे रखा है इसको पूरा आप ज्यों का त्यों लिख दो, ओ एच ब्रैकेट में लगा दो और यहाँ पर लगा दो सी डबल ओ एच और इधर क्या है आपका ये हाइड्रोजन। और इसकी अगर हम बात करें नीचे वाले की तो इस पर क्या लगा हुआ है, इस पर आपका एक तो ओ एच लगा हुआ है, एक आपका क्या लगा हुआ है सी डबल ओ एच और एक आपका क्या लगा हुआ है एच, ठीक है। तो ये आपका कैसा हो जाएगा, स्टार वाला, ठीक है, यानी कि असममित हो जाएगा। ठीक उसी तरह से जब हम इसको इस वाले को काउंट करेंगे तो हम इस पर ये वाला ग्रुप मान लेंगे, ठीक है। इसको अगर हम स्टार मानेंगे तो क्या हो जाएगा, पहला ग्रुप आपका हाइड्रोजन, दूसरा ग्रुप आपका ये हो जाएगा और थर्ड ग्रुप आपका सी डबल ओ एच वाला हो जाएगा, फोर्थ ग्रुप आपका ये पूरा हो जाएगा। तो ये दोनों जो कार्बन है वो कैसे हो जाएंगे, असममित हो जाएंगे, ठीक है। दोनों कार्बन कैसे हो जाएंगे, असममित हो जाएंगे, ठीक, किसमें, टार्टरिक एसिड में। तो इसका ये सिमेट्रिक शो कर रहा है, ठीक है। लेकिन कह रहा है कार्बन परमाणु की चतुष्फलकीय यानी कि चतुष्फलकीय, चतुष्फलक में रहता है कार्बन परमाणु इस तरह से चतुष्फलक यानी कि टेट्राहेड्रल हम इसको कह सकते हैं, ठीक है। टेट्राहेड्रल प्रकृति के आधार पर इसमें उपस्थित विभिन्न समूहों की आकार आकाशीय व्यवस्था अथवा विन्यास को तीन प्रकार से प्रदर्शित किया जा सकता है, यानी कि इसकी जो चारों वैलेंसी होती है उसको तीन प्रकार से जो है प्रदर्शित कर सकते हैं। मान लो आपका एक कार्बन ये, दूसरा कार्बन ये, इस वाले कार्बन से अगर देखें तो एक कार्बन, एक आपका सी डबल ओ एच ग्रुप लगा है, एक ओ एच, एक हाइड्रोजन लगा है, एक ओ एच लगा हुआ है।
और दूसरा क्या है आपका ये पूरा पोर्शन लगा हुआ है इस वाले कार्बन की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो यहाँ पर ये कार्बन आपका कैसा हो जाएगा, असिमेट्रिक यानी कि असममित कार्बन हो जाएगा। इसकी अगर हम बात करें इस वाले कार्बन की तो इस पर एक आपका OH लगा है, सी डबल ओ एच लगा है, एक OH लगा है, एक हाइड्रोजन लगा है, और दूसरा आपका ये वाला पूरा लगा हुआ है इस वाले से, तो ये भी आपका कैसा हो जाएगा, तारांकित यानी कि असममित। तो यहाँ पर दो आपके असममित है, ठीक है। फोर्स ऑफ रोटेशन क्या होता है, आप हाइड्रोजन से OH की तरफ जाएंगे और इधर भी हाइड्रोजन से आप OH की तरफ जाएंगे, तो ये कैसा हो गया आपका क्लॉकवाइज हो गया। कैसा हो गया, ये सी डब्ल्यू हो गया क्लॉकवाइज, ठीक है, तो सॉरी सी डब्ल्यू, ये क्लॉकवाइज शो कर रहा है। नेक्स्ट हमने क्या करता है, इसका मिरर लगा दिया, यहाँ पर एक मिरर लगा दिया, तो मिरर की ये क्या बन जाएगी, इसकी एक इमेज बन जाएगी। तो जो चीज़ पास में है वो पास में रहेगी मिरर में, जो दूर है वो कहाँ पहुँच जाएगी, दूर पहुँच जाएगी। हाइड्रोजन और OH यहाँ पर पास पास में, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे पास पास में, OH इधर दूर में, इधर दूर में, और ये आपका क्या है एक कार्बन, ये आपका दूसरा कार्बन है। तो एक बार इसकी अगर हम बात करें तो इससे भी कितने ग्रुप लगे हुए, एक सी डबल ओ एच लगा है, हाइड्रोजन लगा है, OH लगा है इधर, और दूसरा आपका ये पूरा ग्रुप लगा हुआ है। तो ये कैसा हो जाएगा, ये भी आपका कायरल कार्बन हो जाएगा, ये भी आपका कैसा हो जाएगा, कायरल कार्बन हो जाएगा, ठीक है। स्टार फोर्स ऑफ रोटेशन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन से आप कहाँ जाओगे, OH की तरफ, और इधर भी आप हाइड्रोजन से कहाँ जाओगे, OH की तरफ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज कैसा घूम रहा है, ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है, ठीक है। तो हम इसको कह सकते हैं ये आपका कैसा हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज, ये एल फॉर्म हो जाएगी, क्या हो जाएगी, एल फॉर्म, ठीक है, लैक्टिक एसिड की। ये कौन सी थी आपकी डी फॉर्म या प्लस फॉर्म, किसकी, टार्ट्रिक एसिड की, सॉरी टार्ट्रिक एसिड देखा। इसकी अगर हम बात करें तो इसमें देखो H से अगर आप OH की ओर जाओगे, इधर भी H से आप अगर OH की ओर जाओगे तो इसमें देखो क्या है, इसमें कुछ दिखाई दे रहा है, क्लॉकवाइज भी है और एंटी क्लॉकवाइज भी। ये आपका क्या है क्लॉकवाइज, और ये आपका क्या हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज। तो इसमें दोनों पोजीशंस आपको दिखाई दे रही हैं। और इसमें अगर देखा जाए यहाँ से प्लेन ऑफ अगर सिमेट्री आप लगाओगे तो क्या हो जाएगी, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री है, प्लेन ऑफ सिमेट्री इसमें आपको दिखाई दे रही है, इसलिए ये क्या करेगा, प्लेन पोलराइज को रोटेट नहीं कर पाएगा, ठीक है, प्लेन पोलराइज लाइट को ये रोटेट नहीं कर पाएगा, रोटेट नहीं कर पाएगा, ठीक है। और इसी को हम कहते हैं मीजो कंपाउंड, क्या कहते हैं, मीजो कंपाउंड भी आपका यही कहलाता है, ठीक है। तो इन दोनों की अगर हम फर्स्ट वाले की और सेकंड वाले की बात करें तो ये दोनों आपस में कैसे हो जाएंगे, इनएंशियोमर हो जाएंगे, ठीक है, एक दूसरे के बिंब प्रतिबिंब रूपी हो जाएंगे, लेकिन इसको हम इसके ऊपर अध्यारोपित तो नहीं कर पाएंगे। फर्स्ट वाले और थर्ड वाले की बात करें, फर्स्ट और थर्ड और सेकंड और थर्ड, फर्स्ट और थर्ड, सेकंड और थर्ड आपके कैसे हो जाएंगे, डायस्टीरियोमर, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड, सेकंड और आपका ये थर्ड, ये कैसे हो जाएंगे आपके सभी डायस्टीरियोमर। ये दो तीनों में संबंध कैसा हो जाएगा, डायस्टीरियोमर का। तो ये पोजीशन आपकी कैसी हो जाएगी, प्लस टार्ट्रिक एसिड या प्लस टार्ट्रिक एसिड होता है डी फॉर्म, ठीक है, डी हो जाएगा यहाँ पे। माइनस टार्ट्रिक एसिड यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल फॉर्म, ठीक है, माइनस टार्ट्रिक एसिड या एल फॉर्म। ये आपका कैसा हो जाएगा, मीजो टार्ट्रिक, ठीक है, कैसा हो जाएगा ये मीजो टार्ट्रिक, ठीक है। नेक्स्ट।
मीजो टार्ट्रिक कह रहा है टार्ट्रिक अम्ल के प्रकाशिक समावयवी, ये ऊपर अभी आपने देखे थे। अब नीचे देखते हैं, कह रहा है यदि समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को घुमाने वाला बल, जो समतल ध्रुवित प्रकाश को घुमाता है वो फोर्स, ठीक है, उसकी बात कर रहा है, इसको घुमाने वाले फोर्स की बात कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर कोई कंपाउंड होता है जिसको पीपीएल यानी कि प्लेन पोलराइज लाइट को गुजारा जाता है उस पदार्थ के माध्यम से, तो वही क्या करता है, इसको घुमा देता है, या लेफ्ट थोड़ा सा क्लॉकवाइज घुमा दे या आपका थोड़ा सा एंटी क्लॉकवाइज घुमा दे। कह रहा घुमाने वाला बल फोर्स ऑफ रोटेशन हाइड्रोजन से OH की ओर क्रियान्वित हो, ठीक है, हाइड्रोजन से कहाँ जाए, OH की ओर जाए, तो कह रहा है तो टार्ट्रिक अम्ल के निम्न तीन रूप संभव हो सकते हैं। वो कौन कौन से हैं, देखो ये हमने लिख लिया टार्ट्रिक एसिड, हम हाइड्रोजन से OH की ओर अगर हम चलें, ठीक है, रोटेशन फोर्स हमारा क्या होता है, हाइड्रोजन से OH की ओर अगर हम चलें तो क्या हो जाएगा, और इधर भी आप हाइड्रोजन से OH की ओर चलिए, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा, ठीक है, तो हम इसको कहते हैं डी रूप, किसका, टार्ट्रिक एसिड का डी फॉर्म। यहाँ पर देख लो आप हाइड्रोजन से OH की ओर चलिए, ठीक है, ये क्या है, मिरर इमेज, ठीक है, यहाँ पर क्या लगा हुआ है आपका, ये मिरर, तो आप हाइड्रोजन से OH की ओर चलिए, इधर भी आप हाइड्रोजन से OH की ओर चलिए, तो आप क्या देखेंगे कि आप कहाँ घूम रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगी आपकी माइनस फॉर्म, किसकी, टार्ट्रिक एसिड की, एल फॉर्म, या हम इसको कहते हैं माइनस फॉर्म, ठीक है, टार्ट्रिक एसिड की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें ये दोनों फॉर्म है, ठीक है, जिसमें दोनों हमारे ऊपर और नीचे दोनों तल कैसे सेम है, कैसे हैं दोनों तल सेम है, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम हाइड्रोजन से OH की ओर चलें और यहाँ पर भी अगर हम हाइड्रोजन से OH की ओर चलें तो हम देख पा रहे हैं कि दोनों की दिशा कैसी है, एक दूसरे के मतलब अब एक दूसरे के सम्मुख है, ठीक है। तो ये आपका कैसा हो जाएगा, ये अगर मैं बात करूँ तो ये कैसा घूम रहा है, जिस तरह से घड़ी घूमती है, यानी कि ये कैसा हो जाएगा आपका क्लॉकवाइज, ठीक है, कैसा हो जाएगा क्लॉकवाइज। इसकी अगर मैं बात करूँ तो ये कैसा घूम रहा है, उल्टा घूम रहा है, घड़ी के बिल्कुल उल्टी दिशा में घूम रहा है, तो ये कैसा हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, ए सी डब्ल्यू, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक। तो ये आपके तीन जो है समान समान रूप बन जाएंगे, ठीक है, इसके टार्ट्रिक एसिड के। कब, जब हम फोर्स ऑफ रोटेशन को क्या माने, हाइड्रोजन से OH की ओर माने, तब की बात है ये, ठीक है। जी कहाँ से आ जाता, नेक्स्ट कह रहा है, कह रहा है एक रूप जो समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को दाईं ओर घुमा देता है, यह इसका डी या प्लस रूप है। एक रूप जो समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को कहाँ घुमा दे, दाईं ओर घुमा दे, ठीक है, इधर घुमा दे, तो उसी को हम क्या कहते हैं, डी रूप या प्लस रूप कहते हैं। दूसरा कह रहा है, दूसरा रूप जो समतल समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को उसी सीमा तक बाईं ओर घुमा देता है। कहाँ तक बाईं ओर घुमा देता है, जितना आपका मान लो यहाँ से इतना इसने घुमाया आपका दाईं ओर, तो इसी सीमा तक क्या करे, ये बाईं ओर घुमा दे इसको, कितना घुमा दे, बाईं ओर घुमा दे, ठीक है, इतना, ये जितना इतना इसमें अंतर है उतना ही अंतर इसका अपोजिट होना चाहिए। तो घुमा देता है तो क्या कहता है, ये इसका एल या माइनस रूप कहलाता है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हो गई आपकी। थर्ड कह रहा है तीसरा रूप वह रूप है जिसमें आधे अणु का घूर्णन, यानी कि आधा अणु जो अभी ऊपर देख रहे थे, ठीक है, जिसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री शो कर रहा था, आधे अणु का घूर्णन फोर्स ऑफ रोटेशन शेष आधे अणु के विपरीत, ठीक है, आधे अणु का रोटेशन इधर है तो दूसरे का रोटेशन किधर होगा, इधर होगा, विपरीत साइड में होगा, ठीक है, अपोजिट और समान घूर्णन बल यानी कि फोर्स ऑफ सेम रोटेशन द्वारा संतुलित हो जाता है। तो कह रहा था अणु अपने आंतरिक प्रतिकारक यानी कि इंटरनल कंपेंसेशन के कारण ध्रुवत आघूर्णक निष्क्रिय यानी कि रोटेशन कैसा हो जाएगा, रोटेशन ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाता है, ठीक है। इसके अंदर आपस में इसमें जो भी फोर्स लगता है आंतरिक प्रतिकारक, ठीक है, ये इंटरेक्शन होता है इनमें आपस में, ठीक है, अंतरक्रिया होती है, उसके कारण ये क्या हो जाता है, इसका जो रोटेशन ऑप्टिकली एक्टिव होता है वो कैसा होता है, इनएक्टिव हो जाता है, ठीक है, इनकी आंतरिक कंपेंसेशन के कारण, ठीक है। तो कह रहा है इसे मीजो रूप क्या कहते हैं हम इसको, मीजो रूप या मीजो फॉर्म भी कहते हैं, ठीक है। किंतु वास्तव में जो टार्ट्रिक एसिड है, टार्ट्रिक एसिड के हमें कितने रूप मिलते हैं, चार रूप मिलते हैं, ठीक है। टार्ट्रिक एसिड के कितने रूप ज्ञात हैं, चार रूप ज्ञात हैं, ठीक है। वो क्या क्या है बस वो हम देख लेते हैं एक नज़र में, और आपका जो है क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होने वाला है। तो सबसे पहला अगर हम बात करें तो कह रहा है डी टार्ट्रिक एसिड, कैसा होगा आपका, डी टार्ट्रिक एसिड। ये क्या करेगा, डेक्स्ट्रो रोटेटरी होगा, ठीक है। हाइड्रोजन से आपका कहाँ जाएगा, O H group, O H group की ओर में जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा डी टार्ट्रिक। दूसरा कह रहा है आपका एल टार्ट्रिक एसिड या एल टार्ट्रिक एसिड, तो ये क्या होगा, इसमें आप कहाँ जाओगे, इसमें आप जाओगे हाइड्रोजन से ओ एच की ओर, कहाँ जाओगे, हाइड्रोजन से ओ एच की ओर, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो ये आपका क्या आ जाएगा एल, ये आपकी कौन सी फॉर्म हो जाएगी, डी फॉर्म हो जाएगी, ठीक है, टार्ट्रिक एसिड की। नेक्स्ट कह रहा है थर्ड कह रहा है meso tartaric acid. Meso tartaric acid आपने देखा था कि दोनों में क्या कंडीशंस थी कि जो ऊपर वाला हमारा था वो कहाँ जा रहा था, लेफ्ट टू राइट, यानी कि अगर हम हाइड्रोजन से ओ एच की ओर जाएं और नीचे वाले मॉलिक्यूल में अगर हम क्या करें, हाइड्रोजन से ओ एच की ओर जाएं, तो हमें जो प्राप्त होता है मॉलिक्यूल वो कैसा होगा, उसमें दोनों की जो डायरेक्शंस होंगी वो कैसे होंगी, एक दूसरे के समान होंगी, ठीक है, अपोजिट। ये अगर लेफ्ट इधर घूम रहा है, ठीक है, क्लॉकवाइज, तो दूसरा कैसा घूमेगा, नीचे वाला आधा पार्ट उसका एंटी क्लॉकवाइज, तो वो कैसा हो जाएगा हमारा मीजो टार्ट्रिक एसिड हो जाएगा। फोर्थ की अगर हम बात करें तो डी एल या प्लस माइनस टार्ट्रिक अम्ल। अब ये डी एल और प्लस माइनस टार्ट्रिक अम्ल क्या होता है, इसमें हम क्या करें कि जो हमारा डी कंपाउंड होता है, कैसा होता है, डी कंपाउंड होता है, और जो एल कंपाउंड होता है, इन दोनों को हम क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं, ठीक है, समान मात्रा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट इनकी मात्रा ले लो, इन दोनों को क्या कर दो, ऐड कर दो, तो जो आपको मिलेगा वो क्या हो जाएगा आपका डी एल या प्लस माइनस टार्ट्रिक अम्ल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। डी एल या प्लस माइनस टार्ट्रिक एसिड आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यह इसी को हम कहते हैं रेसिमिक, क्या कहते हैं, रेसिमिक टार्ट्रिक एसिड कहते हैं। यह डी और एल रूपों का सम मात्रा में मिश्रण होता है, यानी कि डी और एल रूप को हम क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। यहाँ डी एक डी रूप द्वारा उत्पन्न घूर्णन, यानी कि जो डी है इसके द्वारा जो घूर्णन उत्पन्न होता है, प्रभाव को एल रूप द्वारा उत्पन्न विपरीत और समान घूर्णन प्रभाव संतुलित कर देता है, ठीक है। तो जो तो क्या होता है, मान लो डी जितना घूर्णन उत्पन्न कर रहा है वही क्या करेगा, एल इसके घूर्णन को क्या कर देगा, नष्ट कर देगा, और बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। यानी कि इसीलिए जो मीजो कंपाउंड होता है वो घूर्णन नहीं दिखाता है, ठीक है। दोनों का क्या हो जाता है, संतुलित प्रभाव, प्रभाव कैसा होता है, संतुलित हो जाता है, ठीक है। अतः हम कह सकते हैं कि इस रूप में प्रकाशिक घूर्णनता घूर्णनकता बाह्य प्रतिकार बाह्य प्रतिकारक यानी कि एक्सटर्नल कंपेंसेशन के कारण क्या हो जाती है, बिल्कुल नष्ट हो जाती है, ठीक है, बाह्य प्रतिकारक के कारण होता है। तो ये तो था आपका क्वेश्चन, ठीक है, इंपॉर्टेंट लगा लीजिए इस पर। अगले वीडियो में हम आपको तो इससे और अच्छा क्वेश्चन लेकर आएंगे, ठीक है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपको सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें, और लाइक बटन दबाना ना भूलें, ठीक है। तो अब हम मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ, ठीक है, बने रहिए हमारे साथ, थैंक यू. और साथ ही बताना चाहूँगा कि इस वीडियो का जो PDF फॉर्म अगर आपको चाहिए, ठीक है, PDF फॉर्म अगर आपको चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको PDF का लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप PDF फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी जो है अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। थैंक यू, बने रहिए हमारे साथ।